हम सभी लोग कहीं ना कहीं एक अच्छे वक्त का इंतज़ार करते रहते हैं कि एक अच्छा वक्त आएगा तो हम काम करेंगे, मेहनत करेंगे। लेकिन उस अच्छे वक्त में हम बहुत सारा समय को बर्बाद कर देते हैं और जब तक कि हम पे पूरी तरह से दबाव नहीं बन जाता है तब तक हम मेहनत करना नहीं चाहते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, मैं RaushanRaj आप सभी को Students life के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस नई कहानी में। एक बार की बात है, एक राजा सुबह और शाम को एक बगीचे में प्रत्येक दिन टहलते थे, लेकिन अचानक उन्हें एक चिड़िया पर नजर आई और वह चिड़िया उड़ नहीं पा रहा था। उसके माता-पिता उसे बाहर से खाना और पानी ला कर देते और उसे उड़ाने की बहुत कोशिश कर रहे थे। राजा ने यह सोचा कि इस चिड़िया के माता-पिता इसे कब तक ऐसा करता रहेगा। राजा ने अपने सैनिक को आदेश दिया कि इस चिड़िया को उड़ा दो। सैनिक प्रयास करते रहे, लेकिन चिड़िया एक डाल से दूसरे डाल, दूसरे से तीसरे, यह प्रक्रिया चलती रही और चिड़िया नहीं उड़ पाई। शाम का वक्त था। राजा ने अपने सैनिक को आदेश दिया कि सभी गांव में सूचित किया जाए कि जो इस चिड़िया को उड़ा देगा उसे इनाम दिया जाएगा। कल सुबह इसकी बुलाया जाए। सभी लोग सुबह उपस्थित हुए और एक एक कर सभी लोग चिड़िया को उड़ाने का प्रयास करने लगे, लेकिन सभी लोग कहीं ना कहीं असफल हुए। उसी में एक अंधा व्यक्ति जिसे कुछ दिखाई नहीं देता, उसने कहा, महाराज, यदि आप अपने सैनिक को आदेश देकर इस पेड़ का एक एक डाल काटने के लिए कहें तो यह चिड़िया उड़ जाएगी। राजा ने कहा, तुम अंधे तो हो ही और साथ में तुम्हारा दिमाग भी अंधा है, तुम्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
अंधे व्यक्ति ने कहा कि महाराज, आप मुझ पर विश्वास तो कीजिए, पहले ऐसा करके तो देखिए। राजा ने कहा चलो ठीक है। उसके बाद उस अंधे व्यक्ति के अनुसार उस पेड़ का एक एक टहनी काटा जाने लगा और अंत में जब एक टहनी बची, जैसे ही वह टहनी कटी, चिड़िया उड़ गई। राजा ने उसकी बहुत प्रशंसा की और उसे इनाम दिया। यह कहानी बहुत ही सरल और बहुत ही मार्मिक है। My dear friends, इस कहानी से जो हमें शिक्षा मिलती है, हम सभी लोग कहीं ना कहीं आराम की ज़िंदगी में बैठे हुए रहते हैं और हमें एक अच्छे समय का इंतज़ार होता है कि हमें कोई लाकर दे दे। जब तक कि हम पर कोई संकट नहीं आ जाता है तब तक हम सोचते नहीं हैं। यदि हम सोच भी लेते हैं तो आलस और थक जाते हैं और फिर हम हार पार कर बैठ जाते हैं। लेकिन दोस्तों, उस चिड़िया की डाली कटने से पहले ही, जिस प्रकार से उस चिड़िया की डाली कटी है, उससे पहले ही हमें यह सोचना चाहिए कि जब तक हम पर कोई संकट आए और हमारी डाली कटे, उससे पहले ही हमें मेहनत कर आगे बढ़ने की कोशिश करना चाहिए और आने वाले समय का साहसीपूर्वक सामना करना चाहिए। तो हमें आशा है कि यह कहानी आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा और यदि आप सभी को यह कहानी अच्छा लगा तो please like, comment and share कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिए। प्रत्येक गुरुवार को सुबह आठ पैंतालीस में यह कहानी अपलोड किया जाता है। तब तक के लिए आप सभी लोग खुश रहें, मस्त रहें, बेस्ट ऑफ लक।